So, hello students, myself Vishal Singh and today we will be starting a new chapter and that is real guesses. We will be doing real guesses. And real guesses, we will be actual advanced level. Actual advanced level. जी बिल्कुल मैं actual advanced level की बात कर रहा हूँ. Actual advanced level का मतलब ये मत समझ लेना कि मैं advanced level से कुछ भटक के कहीं और चला जाओगा. बहुत ही जादा detail में पढ़ेंगे. आपको लग सकता है कुछ चीजे मैं पढ़ाऊं तो आपको लग सकता है नहीं यार ये तो syllabus का नहीं है. ये सब बातों पे मत आना आपको जो पढ़ाया जा रहा है टॉप लेवल की चीज़ पढ़ा रहा हूँ. ठीक है और बिल्कुल सब कुछ जो पढ़ाया जा रहा है अपना दिमाग मत लगाना बिल्कुल जो पढ़ा रहे हैं syllabus में ही है सब कुछ. ठीक है syllabus में हैं कही न कहीं indirectly syllabus में related है सबाल आ जाएगा कल को तो आपको फिर maximum बच्चे यही कहेंगे उस सबाल को किया रहे यह syllabus में नहीं था लेकिन ITJ कुछ नहीं देखने वाला आपको ITJ से थोड़ा सा आगे रहना पड़ता है ठीक है ना आपको ITJ से थोड़ा सा आगे र ठीक है उससे थोड़ा आगे जाके चलें ऐसे बहुत सारे examples में दे सकता हूँ जो किसी का expectation नहीं था ऐसा question आने का बट आया हुआ है ठीक है तो physical chemistry को पढ़ते समय कुछ भी यह ज़्यादा ना सोचें कि यह syllabus में नहीं है ऐसा है वैसा है अगर आपको अपने teacher पे trust है तो जो प्री रिक्वेसिट में आपको बता दूँ कि आपको normally mole concept तो आना ही चाहिए और mole concept आना ही चाहिए दूसरी बात आपको ideal gas आनी चाहिए और ideal gas न थोड़ा धंग के level का ideal gas वो सिर्फ PB is equals to NRT सुनके आगए कहीं से ideal gas आता है वैसे ठीक ठाक ideal gas आपको आना चाहिए तो अपन ल connect करेंगे अपन real gas को ठीक है फिर connect करेंगे real gas को दूसरा एक और point में आप add करूंगा ज़स ज्यादा नहीं दो मिनिट लोंगा और वो भी बढ़ाई की बाते ही करने ठीक है तो देखें और एक point यहाप add करेंगे कि यह जो chapter है real gases इसमें आपको concepts पे ज्यादा focus करना है यह नह लोग है ज्यादा तर theoretical ही बनेंगे सवाल numericals वगेरा नहीं बनेंगे और numericals वगेरा ज्यादा दबदार होते भी नहीं ठीक है बस hype है market में बहुत ज़्यादा रहे numerical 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 कुछ नहीं होता मुसकर जो must सवाल होते हैं वो theoretical होते हैं ठीक है मैं बात कराऊ physical chemistry की और आपको जिस level की पढ़ाऊंगा आपको पढ़ने के बाद आपको अंदाजा लग जाएगा कि किस level का physical आपको पढ़ाऊंगा ठीक तो पहली बात थोड़ा mentality बना लो ये numerical numerical मत करना ठीक है numerical में कुछ दम नहीं होता ITJ का numerical हर बच्चा बना लेता है अगर थोड़ा भी ठीक ठाक पढ़ा हुआ अच्छा जो सवाल होता है वो theoretical होता है जो conceptual सवाल आते हैं और conceptual सवाल के लिए आपको बहुत अच्छे से theory को समझना होगा एकदम अच्छे से आपको theories को समझना होगा याद नहीं करना होगा अच्छे से समझना होगा खासकर ये physical chemistry के topics जिसमें सबसे शुरुवात हम समझ में आजाते हैं बच्चा फसना यहीं से start करता है real gases but although मैं आपको free में चीज़ें दे रहा हूँ but बहुत valuable है इस चीज़ को समझना ठीक है इसलिए generally मैं free में बहुत जादा चीज़ें पढ़ाने की कोशिस नहीं करता हूँ कि chapter पढ़ाऊना बहुत बच्चों को लगता ह इसलिए free में पढ़ा रहे हैं तो ज्यादा value नहीं करते चीज़ों को ठीक है आप जहां से भी पढ़ रहे होंगे आप उसके साथ जो भी पढ़ाऊंगा उसको compare जरूर कर लेना ठीक है और फिर बताना आपको paid वाली चीज़ें मजा आई या फिर जो यह पढ़ा रहा हूँ यह मजा आया ठीक है चलो तो इनी शब्दों के साथ let us start with full focus real gases तो जैसा कि मैंने पहले कहा आपको मैं ideal gases का थोड़ा brief करूँगा तो अगर आप ideal gases को पढ़ के आए हैं तो आप कुछ इस तरह से अगर पढ़ के आए हैं अगर आप कुछ इस तरह से पढ़ के आए हैं तो आप फिर से पढ़ के आए हैं ठीक है आप फिर से पढ़ के आए हैं क्योंकि यह कोई तरीका नहीं है पी इस इको स्टो एनार्टी को लाने को मार्केट में ज़्यादा तर यह चलता है कि तीनों को जोड दिये बोल दिये देखो बेटा पीवी इकोस टो एनार्टी आ गई है ऐसी नहीं होता है आपको इसलिए मैं थोड़ा सा ब्रीफ एक इंट्रोड़क्शन दूँगा अबाउट पीवी इकोस टो एनार्टी बहुत ज़्यादा पढ़ाऊंगा नहीं क्योंकि यह मेरे को उसके बाद ना कनेक्ट करना असान होगा रियल गैस की तरफ कनेक्ट करना असान होगा तो बेटा देखो वो जो लॉस थे हमारे सबसे पहले आपने पढ़ा होगा वही ब बहुत पुराने लॉस थे थे वह बहुत पुराने लॉस थे वह शुरुवात में लॉस आए उसके बाद एहरी हमारी काइनेटिक एली उस आपके ने पढ़ी होगी सब कढ़े हो और आasting के पढ़ा कॉन वाला वही वाई पी इस ईकोल्स दो सबसे ज़्यादा interesting चीज इस chapter में क्या है पता है कि आपको ये पता होना चाहिए कि ये चीज theoretical है ये चीज experimental है ये theoretical है ये experimental है ये confusion हो जाती है बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आता कि कौन सी चीज experimental है कौन सी चीज theoretical है कहां से क्या आ रहा है बहुत लोग तो PV is equals to NRT को भी experimentally ले आते है ठीक है चलो देखो तो ये एक equation आता है ये कैसा है theoretical है या experimental है obviously ये theoretical है कहां से आया है ये अपने KTG के कुछ assumptions को लेते हुए derive किया जाता है वो derivation यहाँ पढ़ने की ज़ुरत नहीं आपका ये equation आता है और इसी तरह से Maxwell का एक equation आता है काफी बड़ा सा equation होता है उसको equation को आपको याद करने की भी ज़ुरत नहीं है dn is equals to something रहेगा उसके बाद एक exponential सी term रहेगी m upon 2rt to the power of 3 by 2 e to the power of minus mu by 2rt ऐसा एक लंबा सा term रहेगा is equals to 2n ये बड़ा सा equation आता है ये equation कहां से आता है द्यान से पूरा focus के साथ समझना है ये equation कहां से आता है ये भी Maxwell के कुछ assumptions से आता है मतलब जो अपने काम की बात है वो ये है कि ये भी theoretically आता है ये भी theoretically आता है Maxwell Boltzman के कुछ assumptions के साथ उन्होंने बनाया हुआ है अगर आपको इसका भी तरीका समझना है कि ये कैसे आया है तो फिलहाल अभी जरूरत नहीं है, college college में चले जाना, मन है बहुत ज़्यादा पढ़ने का, तो आप Peter Atkins देख लेना, Peter Atkins में आपको ये चीज़ को बहुत अच्छे से समझाया गया है, अभी मैं आपको समझा सकता ह बट वो जरूरत नहीं है, वो अपन आउट ऑस से लेबस चले जाएंगे, ठीक है, आप बस इतना समझो, ये एक equation, बहुत सारे बच्चों ने तो ये equation देखा भी नहीं होगा, ठीक है, ये equation देखा भी नहीं होगा, तो पिटा देखो ये equation आता है, Maxwell Boltzman के, कुछ theoretical assumptions के साथ ह experimentally आ रही है, गलत है, URMS की value भी theoretically आ रही है, solve करके आ रही है, थोड़ा मोड़ा calculus यूज़ करेंगे, क्या इसको solve करके URMS निकालना बहुत मुश्किल है, नहीं है बहुत मुश्किल है, बेसिक calculus लगता है, बेसिक calculus अभी हम नहीं करेंगे, अपने को बस पता होना चीए, हा to mean square speed 3RT by M, और फिर इसी URMS को जब आप यहां डालते हो, और फिर simplify, simplify करते हो, तो ultimately आपको मिलता है, PV is equals to NR, और हाँ, यह जो equation Maxwell Boltzman और हमारा KTG से आता है, यह कहीं न कहीं वो जो पुराने जो laws आए हुए थे, Boyle's law, Charles law, Avogadro's law, उन laws के साथ मैच करता है, proportionality तो मैच करती है, values नहीं पता, proportionality तो मैच करती है, तो कुछ इस तरह से आपको ideal gas समझ के आना है, तो यह तो equation हमने बनाया, PV is equals to NRT, अब एक काम करेंगे, कि अब R की value-value आपको पता हो गए, अब एक काम करेंगे, कि एक हम container लेके, हम PV is equals to NRT, यहाँ पे pressure measurement करने के लिए कुछ भी लगा लो, कोई भी device, parameter लगा लो, और फिर क्या करो, आप container का volume fix कर दो, आप मान लो, volume है कुछ इसका, 20 liter यह जो भी है, इसमें आप डाल दो 2 mole gas डाल दो, R की value पता है, temperature रग दो 300 Kelvin, और फिर आप PV is equals to NRT से pressure calculate करोगे, ठीक है, आप pressure को calculate करोगे, pressure calculate करोगे, ठीक है, calculate कर लिए, फिर अब आप lab जाओ, lab जाके इसको exactly setup करो, 2 mole का container, 10 liter का volume, और temperature 300 Kelvin का वहां maintain करो, और उसके बाद आप इस, आपका जो भी instrument जिससे आप pressure measure कर रहे हो, उससे आप pressure की value देखो, और इसको बोलो P experimental, क्या लगता है आपको, P calculated और P experimental सेम होगा, P calculated और P experimental सेम होगा, नहीं होगा सेम, obviously सेम नहीं हो सकता है, हम ऐसे घर बैठे, calculate करके, exact values नहीं बता सकते, इस बात को समझना, आप exact values नहीं बता सकते, ठीक है, कि हाँ, pressure की value, 2.3 ATM आईगी, और जब measure कर रहे है, वो exactly 2.3 ATM आ रही है, यह नहीं हो सकता है, यह possible ही नहीं है, क्योंकि हम उस molecular level पे जाके, एक एक चीज को नहीं समझ सकते, और मैंने जैसे ही आपको बताया था, यहाँ पे, कि यह जो, KTG से R.I.E. equation, Maxwell distribution से R.I.E. equation, तो इन दोनों ही theories में, बहुत सारे क्या लिए गए है, assumptions, ऐसा माना जा रहा है, कि हाँ, ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, ऐस जो gaseous particles हैं, जो gaseous particles हैं, उनका volume, container के volume के comparison में negligible है, दूसरा assumption यह माना गया था, कि किसी भी तरह का attraction, repulsion, कोई भी intermolecular forces नहीं है, in between the gaseous molecules, यह बाते मानी गई थी ना, KTG के assumptions में, तो इतने सारे assumptions लगा के, चीजों को neglect करकरके, अगर हम कोई equation derive कर रहे हैं, तो how could it, just match the results, it cannot match the results, वो results को match नहीं कर पाएगा, आप 2.3 ATM यहां से ले रहे हो, आप 2.3 ATM सोचों की value भी आ जाए, ना, संभव नहीं है, तो कोई equation है क्या, जो exactly value, एक दब equal value ले आती है, कोई ऐसी equation है, तो देखो, आज की date तक ऐसी कोई equation नहीं है, जो आपको यह P experimental, P calculated, दोनों same आ जाए, ऐसी कोई भी equation नहीं है, बहुत सारे लोगों को लगता है, हाँ, wonder wall equation सही equation है, वो real gas की equation है, real gas की equation है, तो उससे P experimental, P calculated, दोनों same आ जाता होगा, नहीं आता है, ठीक है, P experimental, P calculated, उससे same नहीं आता है, बहुत सारे और equations है, latest मैं बोलूँ, तो virial equation है, हाँ, बहुत close values आती हैं, उसमें, बहुत close values आती हैं, मतलब P experimental, P calculated, मैं शुरू मैं बेड़ा थोड़ा brief कर रहा हूँ, कि अपनको आगे किस design से पढ़ना है, तो पहले lecture में थोड़ा सा मैं brief कर रहा हूँ चीज़ों, तो समझो, क्या क्या बोला मैंने, एक wonder wall equation अभी आप derive कर तो इस equations को देख के लगता है कि हाँ यार, यह थोड़ा सा complicated सा equation है, यह experimental value को match करता होगा, बट अक्सोस यह भी match नहीं करता है, तो कोई equation है कि अहाँ सबसे latest equation है, virial equation of states, इसको भी पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है, बहुत लोग बोल देते हैं, out of syllabus है, मैं बोल रहा हूँ, आपक इसको भी अगर आप अच्छा rank चाते हैं, ठीक है, तो आप इसको पढ़ें हैं से, समझें इसको, पढ़ाएंगे, सबसे last में आएगा यह हमारा, तो यह virial equation of states, यह latest equation है, latest है, काफी complicated है, काफी complicated है, काफी complicated है, तो values match करनी चाहिए यार, इतना महनत से बनाया गया है, काफी complicated है, exactly तो value यह भी match नहीं करा पाता, तो conclusion यह निकल रहा है, कि अभी तक हमारे पास ऐसा कोई भी equation नहीं है, जिससे अपने को सीधे P experimental, P calculated बराबर आजाए, कोई भी नहीं है, तो फिर क्यों पढ़ रहे हैं, ऐसा सवाल आता है बच्छों के मन में, तो समझो मेरी बात को, value exactly match कराना कोई बहुत जरूरी नहीं है, कि value match होनी चाहिए, हाँ, आपको एक आस-पास का पता चल जाता है, even मैं तो बोलूँगा कि PV is equals to NRT सबसे अच्छा equation है, क्यों? क्योंकि नहीं, उसमें complications बहुत कम हैं, complications बहुत कम हैं, बहुत अराम से समझ में आ जाता है, PV is equals to NRT, बहु कि A से B जो है, आपने मुझसे पुछा, A से मुझे B जाना है, कितना दूर है यार, आपको नहीं पता, मैंने बोल दिया, 1000 km है, मैंने बोल दिया, 1000 km है, और उसके बाद आप क्या कर रहे हो, आप Google कर रहे हो, गूगल करके आपने देखा, नहीं यार, 1010 km है, आपने देखा, पता चल गया ना, यार, 1000 km है, ठीक, अब 110 है, मेरी value exactly match नहीं की, लेकिन एक help मिला, और इस तरह से experimental results के हम बहुत करीब पहुँच सकते हैं, और इसका industrial level पे, और बड़े बड़े level पे, बहुत सारा application है, application वाला part, आपनी ideas में पढ़ेंगे, अभी तो फिलहाद हम theories को बहुत अच्छे से जड़ में घुच के पढ़ने वाले हैं, ठीक है, तो हम बात कर रहे थे हैं, आपको मैंने ideal equation या फिर ideal gas equation का brief दिया, PV is equals to NRT का brief दिया, और मैंने कहा कि यह equation मेरे हिसाब से एक अच्छी equation है, reason भी आपको बता दिया, so now let us start real gas का actual topic, अब पकड़ते हैं हाँ से real gas क चलो देख, तो हमने experiment किया, actual gas को पकड़के, P versus V graph plot किया, actual gas को पकड़के, पहले अपनने real gas लिया है, और real gas के साथ experiment कर रहे हैं, real gas लिया है और उसके साथ experiment कर रहे हैं, PV का graph बनाया है, हमने कुछ ऐसा graph बनाया है, PV inversely proportional है, यह भी बता रहे है, यही तो वो भी बता रहा था हमारा, सबसे पहला वाला boils law, कि inversely proportional है, तो सही तो था वो law, inversely proportional है, यह तो सही था, लेकिन exactly values, इस pressure पर क्या volume है, इस pressure पर क्या volume है, वो exactly same नहीं बता पा रहा था, ठीक है, उसी लिए तो अपन आगे कुछ और equations को derive करने की कोशिस कर रहे हैं, त रियल गैस हमने लिया और उसका graph बनाया, कुछ ऐसा बनाया, उसके बाद हमने ideal gas के लिए बनाया, ideal gas के लिए कैसे graph बनेगा, normally equation को solve करके graph बनाया, experiment नहीं किया, ideal gas होता ही नहीं है, तो क्यों experiment करोगे, PV is equals to NRT से calculate किया, और calculate करके हमने यहाँ पर, तो PV is equals to NRT से calculate करके जो graph बना, वो graph कुछ इस तरह से आ रहा, it was not actually overlapping with the real gas curve, it was not actually overlapping with the real gas curve, and this is the only issue that we have, बस इसी issue को sort out करने के लिए हम आगे चीज़ों को पढ़ेंगे, तो यह क्या हो रहा है, तो शुरुवात में, बहुत detail में भी wonderful equation में अपने यह सब चीज़ों को समझेंगे, बट शुरुवात में एक तर्क दिया जाता है सा, कि देखो, जब PV is equals to NRT derived हुआ था, तो KTG ने कुछ assumptions लिये थे, assumptions उन में से दो assumptions क्या थे, उन में से दो assumptions क्या थे, पहला assumption यही था कि force of attraction या repulsion या force of interaction मैं बोलूँ, force of interaction नहीं है between the particles, और दूसरा ये कि particles की जो volume है, particles की जो volume है, वो negligible है, अभी इन दोनों points पे बहुत गहरी चर्चा होने वाली है, यार आगे, बहुत गहरी चर्चा होने वाली है, तो ये दो points इन्होंने एजूम किये थे, कि force of interaction नहीं है और particles की volume negligible है, तो इसी point से शुरुआत में अपन इसको अभी थोड़ा सा ऐसा digest करने की कोशिस करते हैं, कि यहां कुछ ऐसा हो रहा होगा, कि when you have very low, या फिर very high pressure से, से जब pressure बहुत हाई है, समझो मेरे बात, जब pressure बहुत हाई है, इस region को पकड़ो, यह high pressure region में क्या हो रहा है, आप ऐसे सोचो, high pressure region में, high pressure region में, molecules are very close to each other, the gaseous molecules are very close to each other, और जब बहुत close है ना, वो molecules, अच्छा, real gas में तो force of attraction होता है, यह दोनों तो गलत points थे ना, जो आगे चलके गलत प्रूव हुए थे, KTG के यह जो दो postulates है, इनी दोनों को cause माना गया है, cause माना गया है, deviation का according to wonder wall, अभी wonder wall भी आएगा यार, state union की, तो यह cause माना गया है, कि यह जो points है, इनी वज़ाओं से यह deviation आ रहा है, इनी वज़ाओं से यह deviation आ रहा है, तो इसी को थोड़ा सा justify करते हैं, initially थोड़ा सा justify करते हैं, क्या justify करते हैं, कि देखो, यह जो particles है ना, यह बहुत close है, high pressure region में आप ऐसे सोचों कि particles बहुत close है, और जब particles बहुत close होते हैं, तो ऐसा मानना है wonder wall का, wonder wall का ऐसा मानना है कि बहुत close हैं अगर particles, तो उनमें repulsion forces dominate करते हैं, इन सभी चीज़ों को वो अपने equation से mathematically भी prove करेगा, लेकिन आपको एक शुरू में एक overview दे रहा हूँ, कि आप ऐसे सोचों कि जब particles बहुत close हैं, तो दो तरह के interactions हैं, दो तरह के interaction से आप एक attraction बोलो, एक repulsion बोलो, एक attraction बोलो, एक repulsion बोलो, तो जब particles बहुत close हैं, तो repulsion forces, repulsive forces dominate करेंगी, ideal में कौन सा force होगा, ideal में कोई force नहीं है, तो ideal तो बिना किसी force of interaction वाला volume है, वी ideal और वी real में, वी real जब real volume आएगी, तो उसमें थोड़ा repulsion है, क्योंकि particles बहुत close है, अगर repulsion है, तो जो volume हम measure करेंगे, experimentally, वो ideal से क्या आएगा, थोड़ा ज़ादा आएगा, ideal से ज़ादा आएगा, वी real ideal से ज़ादा आएगा, कब, जब particles बहुत close हैं, तो यह देखो, high pressure region में, high pressure region में, आप ए given pressure पे देखो, तो यह देखो, यह आ रहा है तुमारा वी real, और यह आ रहा है तुमारा वी ideal, यह आ रहा है तुमारा वी real, और यह रहा है वी ideal, due to the repulsion, और इसी चीज़ को, जब हम थोड़ा सा, ज़ादा वॉल्यूम पे जाएंगे, ज़ादा वॉल्यूम मतलब low pressure, और हम कहेंगे, जब particles दूर दूर हैं, जब particles दूर दूर हैं, दूर दूर हैं, तो इनके बीच में, क कितनी सचाई है, क्या है, सब आपको आगे पढ़ाओंगा, दीरे दीरे चीज़े unfold होंगी, ऐसा नहीं सोचना कि यहां, बस हाँ मेरे को समझ आ गया है, इतना असान नहीं है, तो क्या होगा, तो हम यह कह रहे हैं कि यार जब large molar volume होगा, तो हाँ ठीक है, attraction dominate करेगा, और attraction dominate कर करेगा, attraction dominate करेगा, और attraction अगर dominate करता है, तो real की जो volume है, ideal में तो कुछ force ही नहीं है, real की volume attraction dominate किया, particles थोड़े पास आ गए, और real की volume कम हो गई, ideal की volume जादा हो गई, और यह graph भी वही suggest कर रहा है, आप given pressure पे देखो, ideal की volume जादा है, real की volume कम है, एक pressure region के बाद, ठीक है, तो इस basic से graph को समझने का पहला तरीका यह हो सकता है, और इन दो points में थोड़ा focus करना, wonder wall ने न, इनी दो points को पकड़ के पूरी अपनी equation बना दी है, उसने मेहनत नहीं किया, उसने मेहनत करके कोई नई equation नहीं बनाई, उसने बस KTG की इन दो points को पकड़ा, उसी से थोड़ा बहुत correction किया, और वो correction में भी कितनी सचाई थी, आपको लोग नहीं बताते हैं, मैं बताऊंगा, उस correction में भी कितनी सचाई थी, वो भी आपको बताएंगे, चलिए देखिए, तो उसने correction किया, ठीक है, अब उसने correction किया, तो अब हम पढ़ेंगे, wonder wall's equation, wonder wall's equation, हाँ, पहले में equation लिख देता हूँ, आपने equation पढ़ा जरूर होगा, बहुत बार देखा होगा, a plus an square by b square, into v minus nb, is equals to rt, या nrt, यह आपका wonder wall equation, सबसे पहली ये गलत फैर्मी दूर करो, कि ये real gas के लिए लग जाती है, ये कौन से gas के लिए, real gas के लिए, ने, किसके लिए है ये, क्या बोलोगे इसको, इसको बोलोगे ये है wonder wall gas के लिए, किसके लिए है, ये wonder wall gas के लिए, हाँ, real gas तक पहुँचने का एक अप्रोच था, लो तुम भी अपना नाम रख लो वांडर वाल गैस के लिए तो आपको दिख रहा है कुछ कि कहीं न कहीं ये PV is equals to NRT कोई थोड़ा सा उसी में छेड़ खानी कर दी गई है और ये equation आ गया है आप देखिए PV is equals to NRT में ही थोड़ी सी चेड़ खानी कर दी गई है और ये equation आ गया है pressure में थोड़ा सा कुछ-कुछ कर दिया और volume में थोड़ा सा कुछ-कुछ कर दिया और फिर बोलाईए देखो भई ये equation है ये better equation तो इसने भी वही कहा अब हम समझते कि कैसे इसने किया pressure का correction और कैसे इसने किया volume का correction तो पहले में चलो volume के correction से बात को start करता हूँ कैसे इसने किया volume का correction एक गजब का एक नया term इसने introduce कर दिया था वो term आपको भी बहुत confuse करता होगा अगर आपने अभी तख पढ़ा है तो मैं अभी मान के चल रहा हूँ कि आप pressure है भी आप नहीं पढ़ें इसलिए में बहुत थीरे थीरे चीज़ों को पढ़ा रहा हूँ तो आप KTG का वो कौन सा postulate था? Volume वाला KTG ने क्या assume किया था? KTG ने ये assume किया था कि volume of gas particles कि आप अगर gas के particles की volume देखो gas के particles की volume देखो और volume of container देखो container बोलूं या फिर volume of gas बोलूं एक ही बात होती है language में confuse मत होना gas particles बोलूं और इधर volume of container बोलूं या gas बोलूं एक ही बात है वो कह रहा था kinetic query कह रही थी कि ये बहुत ज़ादा बड़ी है और इसको हम क्या करेंगे neglect करेंगे इसको क्या करेंगे हम neglect करेंगे तो ठीक है तो वांडर वाल क्या कहता है वांडर वाल कहता है कि यह जो volume है यह यहाँ V नहीं होना चाहिए यह वी नहीं होना चाहिए यहाँ V के जगापे एक उसने नया सा term इंट्रेडिउस कर दिया उसने बोला यहाँ पे actual volume नहीं होना चाहिए यहाँ ना एक free volume होना चाहिए समझना ध्यान से उसने कहा कि यहाँ पे V नहीं होना चाहिए V की जगा पे अगर आपको दो चीजों का product इस तरह से सोचो अगर दो चीजों का product आपको NRT चाहिए तो यह जो दूसरी चीज है वो pure volume नहीं होनी चाहिए ऐसे सोचो दूसरी चीज ऐसा सोचो उसको बहुत ज़ादा conceptually सोचने की कोशिस मत करो क्योंकि मैं इसके पीछे की सच्चाई भी आपको बताऊंगा कि यह जो free volume volume है इस सब धोखा है कुछ नहीं इस सब धोखा है और कुछ नहीं actual चीज आपको बताऊंगा तीसरे चौथे लेक्चर तक आप महां तक पहुंच जाओगे आप समझो तो शुरू में क्या यह कह रहा है कि यह जो दो चीज है दो चीज उनका product अगर NRT करना है तो यह दूसरी चीज जो है वो volume of container नहीं होगी वो free volume होगी वो free volume होगी free volume तो लोगों ने कहा ऐसा क्यों लोगों ने शुरुआत में कहा ऐसा क्यों free volume यह क्यों free volume तो उसने बोला यार देखो KTG गलत थी ना KTG गलत थी ना क्यों गलत थी क्योंकि उसने माना था कि gas के particles का volume negligible है मैं उन gas के particles को उनकी जगा दे रहा हूँ और कुछ नहीं मैं उन gas के particles को उनकी जगा दे रहा हूँ और कुछ नहीं इसको बहुत ज़्यादा conceptually नहीं सोचना है ऐसे ही सोचना है ऐसे ही सोचना है जैसे बता रहा हूँ सिर्फ आप V मत लिखो आप क्या लिखो वहाँ पे free volume लिखो तो free volume कितना होगा gas के लिए तो gas की free volume कितनी होगी free volume मतलब वो volume आप gas particles को इसा pause करो आप सोचो आपके room में gas particles हैं आप एक container के अंदर हो gas particles हैं और gas particles randomly move कर रहे हैं और आप pause button दबा दो आप pause button दबाओ और देखो की अब कितना space है जो की free है gas particles के लिए तो वो free volume क्या आएगा वो free volume क्या आएगा वो free volume यह आएगा ना यह free volume ऐसा आएगा V minus हम उस V में V क्या है आपे container का volume gas का volume लेकिन यह क्यों नहीं match कर रहा है result wonder wall का कहना था कि भाई यह दो चीजों का product NRT तभी होगा जब यह V normal सिर्फ volume नहीं होगी वो free volume होनी चाहिए आप इसको consider कर लो और इसको consider करोगे तो आप real gas की equation बना लोगे इसके पीछे logic क्या है actually मैं तो किसी को नहीं पता इसके पीछे का logic क्या है ठीक है बहुत लोग समझा भी देते है कि हाँ इसके पीछे का logic किये है बहुत लोग ऐसे भी समझा देते है यह कि हाँ आप देखो बेटा आप एक ऐसा container imagine करो देखो ऐसे यह सब चीजे आप सुने होगे हो सकता है कि आप एक ऐसा container imagine करो जिसमें जो particle की size है वो container के size के ही बराबर है जो particle की size है वो container के size के ही बराबर है है ना particle की size जो है वो container के size के ही बराबर है तो क्या वो pressure लगाएगा क्या वो pressure लगाएगा वो particle pressure लगाएगा नहीं लगाएगा सर क्योंकि वो move नहीं कर रहा है ठीक है आप अगर ऐसे सोच रहे हो कोई बुराई नहीं है बट मैं बताऊँ आपको actual reality कुछ इस तरह से है और actual में free volume volume कुछ है नहीं ये free volume वगरा कुछ है नहीं तो अभी आप ऐसे समझ रहे हो चीजों को कि इस V के जगा हमने कुछ replace करना है और replace कुछ इस तरह से करना है क्या replace करना है volume of particles हम replace करेंगे volume of particles अच्छा चलो ठीक है volume of particles replace करो volume of particles replace करो तो यह volume of particles ठीक है सर कोई बात नहीं volume of particles को रहे हैं मैं replace कर रहा हूँ मैं ऐसे कर देता हूँ मैं ऐसे कर देता हूँ थोड़ा सा फेटा patience रखना बस ठीक है patience रखना थोड़ा सा patience रखना मज़ा आज जाएगा देखो यह देखो यह volume of particles यह हमने क्या किया ठीक है हमने moles, moles हमको पता है हमने volume of container लिखा volume of gas minus particles की volume एक rigid sphere मान लिया उसको और 4 by 3 pi r cube हमने minus कर दिया और कुछ n moles है जितने भी moles है moles से multiply कर दिये तो आपको पूरी तरह से volume of particles में गया sphere मानते हुए ये भी अगे लेक आपका assumption है कि आप sphere मान रहे हूँ ठीक है मान दो आपने ये minus कर दिया तो बस ये minus कर दिये तो आप आजाएगा result क्या volume correct हो गया ये volume वाला term correct हो गया volume वाला term correct हो गया volume वाला term correct हो गया अब देखो free volume अब एक और यहाँ पर दिक्कत आएगी उसने पहले इतना ही किया उसने पहले इतना ही minus किया और उसके बाद फिर देखा उसके results match हो रहे हैं क्या प्रेशर करेक्शन भी कर चुका है वो और वॉल्यूम में इतना करेक्शन किया और उसके बाद उसने देखा कि क्या वैल्यूस मैच कर रही है तो अभी भी काफी डेवियेशन आ रहा था अभी भी काफी डेवियेशन आ रहा था तो उसके दिमाग में आया चलो मैं फ्री वॉ देखो, जब मैंने इसको pause किया ध्यान से समझना, ये free volume का concept, अभी सिर्फ इतना करने से पूरा volume correction नहीं हुआ अभी थोड़ा सा और एक यहाँ पे दिक्कत है, क्या किया उसने अब उसमें बोला याँ देखो ठीक है पूरे particles की volume को container से minus कर दिया, मैंने free volume तो मिल गया, लेकिन ये जैसे दो पार्टिकलس है, ये बहुत close है, मैंने pause किया जिस instant पे मैंने pause किया ये दो पार्टिकल्स बहुत close है तो मुझे बताओ, क्या ये जो पार्टिकल अपना है, ये वाला पार्टिकल क्या वो इनके बीच के इस स्पेस में गुश सकता है इनके बीच का ये जो स्पेस है क्या वो free volume के अंतरगत आएगा उस particle के लिए क्या वो वहाँ जा सकता है free volume क्या है उसने इसी तरह से define किया free volume मतलब pause करने के बाद उस gas molecules को pause करने के बाद अब कितना स्पेस बच रहा है जहां आप एक molecule को पकड़ के इधर उधर घुमा सकते हो ठीक है एक molecule को पकड़ के इधर उधर घुमा सकते हो कितना स्पेस बच रहा है तो बताओ क्या ये दोनों के बीच में ये जो स्पेस है ये जो स्पेस है क्या यहां जा सकता है यह molecule नहीं जा सकता इसी तरह से बहुत सारे और ऐसे spaces create हुए होंगे जैसे मालो यह है यह wall के बहुत करीब है तो यहां पे भी जो छोटा सा space create हुआ इसमें भी यह molecule नहीं जा सकता तो free volume में वो सब volumes को भी हटाना पड़ेगा वो भी free थोड़ीन है वो भी free थोड़ीन है तो उसको भी हटाना पड़ेगा उसको भी हटाना पड़ेगा तो अब उसको कैसे measure करें संभव है क्या theoretically भी measure करना संभव है क्या theoretically भी measure करना उसको संभव नहीं है नहीं है संभव तो इसने क्या किया इसने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किये बहुत एक्सपेरिमेंट किये देखा रिजल्ट क्या मल्टिप्लाई यहां कर दूँ यहां क्या मल्टिप्लाई कर दूँ क्यों कि थोड़ा जादा वॉल्यूम थोड़ा जादा volume माइनस करना पढ़ेगा जादा volume माइनस करना पढ़ेगा तो उसने सोचा क्या multiply कर दूँ क्या multiply कर दूँ कि मैं थोड़ा close पहुंच जाँ close पहुंच जाँ तो at last उसने experiment करके एक factor निकाला उसने बोला चलो मैं यहां 4 multiply कर देता हूँ 4 multiply कर देता हूँ तो उसने बोला ठीक है यह जो V gas और यह 4 into this volume को ही नहीं उसने कह दिया NB इसी को इसने कह दिया NB और B एक correction factor है अभी शुरुआत में तो अपन उसको ऐसे ही पढ़ेंगे कि हाँ यह size के बारे में बता रहा है बट 2-3 lecture के बार परते खोलूँगा थोड़े और ठीक है अभी थोड़ा सा suspense में रहूँ तो क्या बोला मैंने इस V की जगा पे क्या लिखना ठीक होगा इसने कहा प्रेशर का correction तो ठीक है V minus NB करो और यह NB क्या है यह वाला और इसके पीछे का थोड़ा सा क्या logic लगाया वो मैंने आपको बता दिया और वो logic के पीछे जो दिमाग था वो थोड़ा सा एक present करने का तरीका है थोड़ी को उसने kinetic theory gases की यह वाले postulate को पकड़ा और उसको बदनाम किया और इस तरह से free volume का concept रिजान किया I hope आपको यहां तक चीजें बढ़िया से समझ आई share भी करो या वीडियो उसको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा ठीक है तब ही आगे के lectures लेकिया हूँ और नहीं तो रूख जाओंगा मैं अब क्या बता हूँ ठीक है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो चलो तो अब अपन बात करेंगे दूसरे correction की जो की है pressure correction अभी हमने volume को correct किया और अब हम pressure correction की बात करेंगे अब हम pressure correction की बात करेंगे इसको भी बिल्कुल logic के साथ समझना बिल्कुल काइदे से समझना ठीक है और अपने मन से कुछ दिमाग मत लगाना कि वो क्या कह रहा है वो क्या कह रहा है लौ की तरह मनो हाँ वो ये कह रहा है उसने कहा इस एंगल में सोचो तो हम उस एंगल में सोचेंगे हम अपने से कुछ दिमाग नहीं लगाएंगे कि हाँ ऐसा भी तो हो सकता है वैसा भी हो सकता है यह सब नहीं करना है ठीक है अभी देखना इस equation को हम जब आगे use करेंगे तो बहुत सारे experimental results है जो इस equation से हमको समझ में आते हैं तो आप अपनी समझ use मत करना इसमें ठीक है जो wonder wall ने कहा है उसकी thought process को पकड़ो ठीक है चलो देखो तो pressure correction की बाद करा इस volume correction के बाद अब देखो अब एक और postulate को यह पकड़ेगा केटी जी की एक और postulate को पकड़ेगा और कहेगा कि यह गलत है वो कौन सी postulate थी वो postulate थी कि कि किसी भी तरह का force of attraction नहीं है force of attraction absent है यह वाली postulate को पकड़ेगा अब यह कहेगा नहीं यार absent नहीं है force of attraction तो होता है force of attraction तो होता है तो absent नहीं है absent मान लिया केटी जी ने इसी लिए तो उसमें deviation आ रहा है तो हम इसको correct कर देंगे ऐसा wonder wall का कहना था तो अब इसने क्या बोला ध्यान से देखो इसने सिर्फ attraction की बात की है ये बड़ा समझ आएगा दीरे दीरे आपको actually में वो जो actually में जो free volume वाला suspense मैंने लगा के रखाए ना भी अभी आपको समझ में आएगा वो free volume actually में है क्या तो ये force of attraction तो यहां इसने किसकी बात की attraction की ही बात की बोला ठीक है यार attraction देखो बस ठीक है ज्यादा दिमाख मत लगाओ attraction को देखो तो यहां पे इसने बोला कि ये particle है ये particle है और यहां पे particle है दो particles को consider करो अगर particle यहां पे होगा अगर particle यहां पे होगा तो चारों तरफ से इसको net force बराबर मिल रहा होगा net force of attraction हर तरफ से मिल रहा होगा, बराबर मिल रहा होगा, net force of attraction बराबर मिल रहा होगा, actually मैं बताओं, जो free volume वाला वो जो B term है न, वो कहीं न कहीं repulsion को signify करता है वो कहीं न कहीं repulsion को signify करता है, I'll tell you how but वो कहीं न कहीं repulsion को signify करता है, तो इस theory में repulsion को भी consider किया गया है, बट वो normally J level पे वो दिखता नहीं है ठीक है, तो चलो भी बात करेंगे उस पे तो यह देख, यह एक particle है यह particle में चारो तरफ बराबर attraction है, तो हम बोलेंगे net force नहीं है, तो net force नहीं है, तो ठीक है तो फरक नहीं पढ़ना चाहिए force of attraction की वज़ा से, बट अगर आप इसी particle का उस point of time पे देखोगे, जब यह यहाँ पहुचा हुआ है, जब यह about to collide है, इसके इधर और कोई particle नहीं है, सिर्फ wall of container है, जब यह about to collide है, तो हम यह कहेंगे कि हाँ, अब तो एक पीछे की तरफ इसको एक drag मिलेगा है, अब इसको एक पीछे की तरफ क्या मिलेगा, drag मिलेगा, अब इसको एक drag मिलेगा, तो इस drag से क्या होगा, इस drag से क्या होगा, इसकी जो pressure है, वो हमारी उमीद से क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी यह जो pressure है बड़े ध्यान से बिल्कुल focus के साथ समझना इस बाग को तो अब जो इसकी pressure जो हमें मिलेगी जो हमें pressure मिलेगी वो हमारे उमीद से या फिर ideally जो हम मान रहे थे उससे थोड़ी कम आएगी क्योंकि एक तरह का क्या मिल गया इसको attraction मिल गया sir repulsion भी तो मिल सकता है मत सोचो उस angle पर मत सोचो उस angle पर इसने किस की बात की सिर्फ attraction की बात की इस point पे तो इसके इस point गो समझो बस sir repulsion की बात क्यों नहीं किई इस point पर इसका कोई जवाब नहीं ठीक है इसका कोई जवाब नहीं है एक indirect hint आपको दे दिया है मैंने कि वो जो free volume वाला B term है वो कहीं न कहीं repulsion को signify करता है बट देखो भी आगे तो ये force of attraction तो बात ये है कि जो हमारा ये PV is equals to NRT हमने लिखा इसमें ये P कौन सा P है ये P कौन सा P है ये वो pressure है जब gas के बीच में कोई attraction नहीं है ये वो pressure है जब gas के बीच में कोई attraction नहीं है pressure when there is no attraction between gas particles जब gas particles के बीच में कोई भी attraction नहीं है उस समय का pressure है ये P उस समय का pressure है लेकिन क्या ये P हम real gas का observed pressure इसको बोल सकते है क्या हम इस P को P observed बोल सकते है real gas के लिए नहीं बोल सकते है इस P को P observed नहीं बोल सकते तो अगर आपको इस equation से आप ये P calculate कर रहे हो तो क्या वो सही आएगा नहीं आएगा वो P observed है नहीं क्योंकि P observed इस P से छोटा होगा P observed इस P से छोटा होगा क्योंकि actual में molecules को एक पीछे की तरफ का drag मिल रहा है जब वो टक्कर खाने वाले हैं walls के साथ जब वो walls के साथ about to collide है तो उनको पीछे की तरफ एक drag मिल रहा है तो हम क्या बोलेंगे इस P को क्या हटा दे P को हटा दे तो इस P के जगा, मतलब आप ऐसे सोचो इस P के अंदर कहीं P observed है एक P जो है, यह P एक बड़ा सा term है एक बड़ी value है जिसके अंदर कहीं P observed छुपा हुआ है So I would write it like this It is P observed plus कुछ एक correction P correction, अब इस P correction के बारे में बात करूँगा ठीक है P correction, यह कुछ ऐसा होना चाहिए और V तो हमने करी दिया है, V minus NB V minus NB, वहाँ V क्या था? वही effective size भी बोल देते हैं कभी-कभी volume पूरे particles का volume moles वोल से into कर दिया, फिर इधर N से और into 4 भी कर दिया, बताए अभी उसकी बात किया आपने अभी मैं बात करूँगा सिर्फ इस टम की P correction अभी P correction कैसे निकाला जाए? निकालना तो theoretically है निकालना तो theoretically है, इस P correction को कैसे निकाला जाए? तो इसमें यहाँ फिर एक जुगाड़ बताया और यह जुगाड़ भी ठीक ठाक approximation के साथ लिया गया है अच्छा है, देखो, क्या है P correction So if I talk about P correction, तो इसने क्या कहा? कि पहला factor जिस पर यह P correction depend करेगा, वो है A, A मतलब अब बहुत ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से समझना जैसे यह particle है, ठीक है? आप मालनों इसके इधर कोई particle नहीं है और इसके पीछे कुछ particles है इसके पीछे कुछ particles है इस particle को अपन देख रहे है, ठीक है? इस particle पे focus कर रहे है और यह टकर खाने जा रहा है तो attraction की वज़े से pressure कम हो रहा है P observed attraction की वज़े से कम हो रहा है तो पहला जो एक point है, वो हम यह बोल सकते हैं की वो attraction का magnitude कितना है तो उसके लिए constant इसने बोला यह क्या बता रहा होता है? यह बता रहा होता है magnitude of attraction अलग-अलग gases के लिए अलग-अलग होगा? जी हाँ अलग-अलग होगा, यह बताता है magnitude of attraction यह बताता है magnitude of attraction ठीक है ये बात तो समझा गई और कोई factor होगा क्या जी हाँ और भी factors होगे क्या कि अब magnitude पता चल गया अब हो सकता है किसी gas में एक particle के पीछे खीचने वाले जो particles है जो खीच रहे हैं वो बहुत सारे हैं और किसी gas में या किसी gas में कुछ ऐसा situation आपने रखा हुआ है कि उस समय उस gas के पीछे जो खीचने वाले particles है वो काफी कम है खीचने वाले particles काफी कम है तो depend करेगा न उस factor पे भी कि कितना dense है इदर पीछे वो लोग कितने dense है जो उस particle के immediate neighbors है जो उनको पीछे की तरफ खीच रहे है वो कितने dense है उस पे depend करेगा न obviously करेगा तो उसको किस से अपन show करे उसको ना अपन concentration से show कर देते है ठीक है concentration से show कर देते है कुछ लोग इसको number density भी बोलते है concentration से show कर देते है अपन n by v अब थोड़ा feel करो न कि कितनी density है particles की जो लोग वो खीच रहे है तो n by v बोल देते हैं इसको n by v बोल देते हैं क्या बोले number of particles pulling back pulling back the particle which is about to collide which is about to collide जो collide होने वाला है उसको कितने लोग खीच रहे है अब एक बात और है अब कितने लोग खीच रहे है एक factor यह है और कितने लोगों को खीचा जा रहा है वो भी तो एक factor न हुआ तो एक बार और इसी term को multiply करो एक बार और इसी term को multiply करो ये क्या बताएगा कि कितने particles को खीचा जा रहा है उसके लिए n by v एक बार और इसने multiply किया तो कितने particles को खीचा जा रहा है number of particles being pulled number of particles being pulled कितने particles को खीचा जा रहा है तो क्या बना p correction p correction क्या बना p correction बना a n square by b square और इसके साथ साथ हमने अभी wonder wall equation सीख लिया कि wonder wall equation actual level पे सीख लिया कि wonder wall equation क्या है p plus a n square by v square into v minus n b is equals to n r d तो आप comment करके जरूर बताओ कि आपको कैसा लगा lecture और quality भी बताओ और share जादा से जादा करो बहुत महनत लग रही है यह सब चीजे आपको पढ़ाने में ठीक है बहुत महनत लगती है यह सब चीज पढ़ाने में और यह जो भी आपको मैं explanation दे रहा हूँ यह ना कोई normal कहीं ऐसा नहीं कि कोई video देख लिए सीख लिए उसको deliver कर दिया ऐसा नहीं यह सब जो भी ग्यान अर्जित मैंने अभी तक किया यह सब किताबों को पढ़ के किया है और वो actual knowledge होती है यार books को पढ़ें अभी तो कहर आपको नहीं पढ़ने की जरुरत है अपन को जेई देना है तो अभी अपन को बहुत ज्यानी नहीं बनना है अभी तो जेई देना है तो आप जो पढ़ाया जा रहा है हमारे द्वारा या पिर जो आपके teachers आपको पढ़ारहे है जो अच्छे teachers पढ़ारहे हैं आपको क्योंकि आर्षे teacher से पढ़ना बहुत important है खासका JEE के लिए फ्यूचर डिसाइड करना है ये फ्यूचर डिसाइड करता है आपका और उसके साती सात कोई नॉर्मल मामूली एक्जाम नहीं है इसका लेवल आप देखो के तो अच्छा है ठीक है तो आप अच्छे टीचर से पढ़ो वो बहुत important चीज़ है ठीक है compromise नहीं करना teaching में teaching quality में compromise नहीं करना कि किसी भी teacher से पढ़ ले रहें ठीक हैर हो जाएगा अपने से कर लेंगे आप अगर देख रहे होगे चीज़ों को तो आपको समझ में आ रहा होगा नहीं अपने से तो नहीं हो पाएगा तो यह जो भी हमको यह जो ग्यान मिल रहा है किताबों को पढ़के मिलता है जैसे आप हमारी Claydon series देखिए उसमें books को पढ़ा है Claydon को पढ़ा है वह बच्चे देखे जिनको बहुत अच्छा और गयने chemistry में पकड़ चाहिए वहाँ मैंने book पढ़ा है अब यहाँ भी चाहें तो पढ़ा सकते हैं कि आपको चले Peter Atkins पढ़ा लेकिन Peter Atkins आपके थोड़ा सा आपना syllabus से भटक जाओगे उसमें बहुत सारी चीज़े ऐसी है जो आपके कोई काम की नहीं है वह हमको पढ़ने दो बाकी और जिनको इंट्रेस्ट है उनको पढ़ने दो काफी है वह आपके लिए नहीं है तो आप ज़रूर बताएं और इसका lecture 2 जो है सून अप्लोड करेंगे जब हम देखेंगे कि हाँ lecture 1 में काफी अच्छा response आ रहा है तब at least 1000-14000 views आ जाएंगे पेस्ट में उसके बाद ही मैं lecture 2 अप्लोड करूँगा तो ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करूएंगे काफी मेनद लग रही है थैंक्स पर वच्छिए